कृष्ण भक्ति की अनन्य प्रेम भावनाओं में अपने गिरधर के प्रेम में रंगराती मीरा का दर्द भरा स्वर अपनी अलग पहचान रखता है। समस्त भारत उस दर्द दीवानी की माधुर्य भक्ति से ओतप्रोत रससिक्त वाणी से आप्लावित है। अपने नारी व्यक्तित्व की स्वतंत्र पहचान निर्मित करने वाली तथा युग की विभीषिकाओं के विरुद्ध संघर्षशील विद्रोहिणी मीरा का जन्म राजस्थान में मेड़ता कस्बे के कुड़की गांव में हुआ था। मीरा कृष्ण की अनन्य उपासिका थी। भक्ति भावना के आवेश में उन्होंने जिन पदों का गान किया है वे इस तरह से हैं। गीत गोविंद की टीका, राग गोविंद, नरसिंह जी को मायरो। मीरा की भक्ति भावना माधुर्य भाव की रही है। आध्यात्मिक दृष्टि से वो कृष्ण को अपना पति मानते हैं। मीरा अपने कृष्ण की प्रेम दीवानी है। उन्होंने अपनी इस प्रेम बेली के आंसुओं के जल से सिंचाई की, जैसे महागिरधर रंग राती, पंचरंग चोला पहरिया, सखी महा झरमट खेलन जाती। कृष्ण के प्रति भक्ति भावना का बीजारोपण मीरा के बचपन में ही हो गया था। किसी साधु से मीरा ने कृष्ण की मूर्ति प्राप्त कर ली थी। विवाह होने के बाद वह उस मूर्ति को भी अपने साथ चित्तौड़ ले गई थी। जयमल वंश के प्रकाश के अनुसार मीरा अपने शिक्षक पंडित गजाधर को भी अपने साथ चित्तौड़ लेकर के गई थी और दुर्ग में मुरलीधर का मंदिर बनवाकर सेवा और पूजा का समस्त कार्य गजाधर को सौंप दिया। इस प्रकार विवाह के बाद भी मीरा कृष्ण की पूजा और अर्चना किया करती रही, परंतु मीरा के विधवा होते ही उस पर जो विपत्तियों के पहाड़ टूटे, उससे उसका मन वैराग्य की ओर उन्मुख हो गया। ज्यों-ज्यों मीरा को कष्ट दिए गए, मीरा का लौकिक जीवन से मोह समाप्त हो गया और कृष्ण भक्ति में उनकी निष्ठा बढ़ती गई। वह कृष्ण को अपने पति के रूप में स्वीकार कर अमर सुहागिन बन गई। मीरा की आध्यात्मिक यात्रा तीन सोपानों से गुजरती है। प्रथम सोपान प्रारंभ में उसका कृष्ण के लिए लालायित रहने का है। इस अवस्था में वह व्यग्रता से गाती है।
मैं बिरहणी बैठी जागूं जग सोवेरी आली। और कृष्ण मिलन की तड़प से बोल उठती है, दरस बिन दूखन लागे नैन। द्वितीय सोपान यह है कि जब कृष्ण भक्ति से उपलब्धियों की प्राप्ति हो जाती है और वह कहती है, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। मीरा के ये उद्धार उनकी प्रसन्नता के सूचक हैं और इसी तरंग में वह कह उठती हैं, साजन महारे घरे आया हो, जुगा जुगारी जीवता विरहणी पिय पाया हो। तृतीय एवं अंतिम सोपान वह है जब उन्हें आत्मबोध हो जाता है, जो सायुज्य भक्ति की चरम सीढ़ी है। वह अपनी भक्ति में सखय भाव से ओतप्रोत होकर कहते हैं, महारे तो गिरधर गोपाल दूजो न कोई। मीरा अपने प्रीतम कृष्ण से मिलकर उसके साथ एकाकार हो जाती है। सोलहवीं सदी में भक्ति की जिस धारा का उद्गम मीरा ने किया था, आज भी वही भक्ति धारा उसी प्रथा से प्रवाहित हो रही है। वास्तव में मीरा नारी संतों में ईश्वर प्राप्ति हेतु लगे रहने वाली साधिकाओं में प्रमुख थी और शायद है। उनकी भक्ति से ओतप्रोत साहित्य अन्य भक्तों के लिए मार्ग निर्देशन करता रहा है। मीरा के काव्य में सांसारिक बंधनों का त्याग और ईश्वर के प्रति समर्पण का भाव दृष्टिगत होता है। उनकी दृष्टि में सुख, वैभव, मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा आदि सभी मिथ्या है। यदि कोई सत्य है तो वह गिरधर गोपाल। मीरा के विचार अतीत और वर्तमान से संबद्ध होकर भी मौलिक थे, परंपरा समर्पित होकर भी पूर्णतः स्वतंत्र थे, व्यापक होकर भी सर्वथा व्यक्तिनिष्ठ थे। पग घुंघरू बांध मीरा नाचे रे। बाल्यकाल से ही मीरा में भगवत भक्ति के संस्कार जागृत होने लगे थे। वे अपनी सहेलियों के साथ खेल खिलवाड़ में भी ठाकुर जी की पूजा, ब्याह, बारात और नित्य नवीन उत्सव का खेल खेलती थी। उनके हृदय में बचपन से ही ऐसे अलौकिक प्रेमानुराग की छटा छिटकने लगी थी, जिसे देख कर के लोगों को आश्चर्य होता था। कृष्ण मूर्ति के लिए हठ। जब मीरा केवल दस वर्ष की थी, उनके घर अभ्यागत बनकर के आए संत के पास श्री कृष्ण की एक मूर्ति थी। जब वे उसकी पूजा करने लगे, मीराबाई भी उस समय उनके पास जा बैठी।
बाल सुलभ मीरा का मन मूर्ति के सौंदर्य पर आकृष्ट हो गया। उन्होंने साधु से पूछा, महाराज, आप जिनकी पूजा कर रहे हैं इनका क्या नाम है? साधु ने उत्तर दिया, वह गिरधर लाल जी हैं। मीरा ने कहा, आप इन्हें मुझे दे दीजिए। इससे साधु रुष्ट हो गया और वहां से चला गया। मीरा ने मूर्ति के लिए हट किया और अन्न जल सब छोड़ दिया। घर के लोग परेशान हो गए। जब मीरा ने सात दिन तक कुछ नहीं खाया, तब उस साधु को भगवान ने स्वप्न में मूर्ति मीरा को देने का आदेश दिया। साधु ने वैसा ही किया। गिरधर लाल जी की मूर्ति पाकर मीरा अत्यंत प्रसन्न हुई और नित नेम के साथ आठों याम उसकी पूजा अर्चना करने लगी। एक दिन मीरा ने एक बारात देखी। अनेक प्रकार के बाजे बज रहे थे। दूल्हा पालकी में बैठा था। मीरा ने घर वालों से पूछा कि मेरा दूल्हा कौन है? उत्तर मिला, गिरधर लाल जी ही तुम्हारे पति हैं। उसी दिन से मीरा ने भगवान कृष्ण को ही अपना पति मान लिया और मग्न होकर गाने लगी कि मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। मीरा अपने प्रीतम कृष्ण से मिलकर उसके साथ एकाकार हो जाती हैं। सोलहवीं सदी में भी भक्ति की जिस धारा का उद्गम मीरा ने किया था, आज भी वही भक्ति धारा उसी प्रथा से प्रवाहित हो रही है। वास्तव में मीरा ईश्वर भक्ति की लगन वाली साधिकाओं में उनका नाम सर्वप्रमुख है।